Hi friends, welcome to my kitchen. ये मैंने बड़ी साइज़ के दो आलू लिए, उबाल के लिए और इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काटा है। मैं छिलका साथ में डाल रही हूँ, आप चाहें तो छिलका निकाल लें, छिलके के साथ अच्छे लगते हैं आलू। तो इसे हम मैश करेंगे, अच्छे से सारे आलू मैश कर लें। ये देखें, इस तरीके से हम सारे आलू मैश करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा प्याज, तो एक एक प्याज डालेंगे चॉप किया हुआ। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून धनिया के बीज, वन टेबल स्पून मतलब कोरिएंडर सीड्स। इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून कसूरी मेथी, मतलब सूखे कसूरी मेथी के पत्ते आते हैं ना, ड्राई फेनुग्रीक लीव्स, वो डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून हरा धनिया और दो टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे हरा पुदीना। दो टेबल स्पून हरा धनिया डाल दिया, दो टेबल स्पून हरा पुदीना डाल दिया। नमक हस्बे जायका या एक छोटा चम्मच नमक डाल दें। अब हम इसमें सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे, अच्छे से मिलाएंगे, हाथों से मिक्सिंग करें ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स मिलजुल जाएं। फिर हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च, डाल रही हूँ मैं लास्ट में, आप चाहें तो अभी डाल दें। तो ये देखें सारी चीज़ें कंबाइन हो गई है, ये इकट्ठा हो गया है। ये देखें डो की तरह इकट्ठा हो गया है, सारी चीज़ों को मिला लिया है मैंने। इसमें डालें आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये थोड़ा तेज़ मिर्च है तभी मैं थोड़ी डाल रही हूँ। अब हम इसमें मिक्स करेंगे इसको भी और अब हम इसके बॉल्स बनाएंगे, छोटे बड़े वो आप अपने हिसाब से बनाएं। अगर टिक्की बड़ी बनानी है तो बड़ा ले लें बॉल, छोटी टिक्की बनानी है तो छोटा ले लें। तो इस तरीके से आप एक हाथ से या दोनों हाथों से बॉल कोफ्ता या लड्डू की साइज़ का बनाएं, मैं यही सजेस्ट करूँगी। तो ये मैं मैंने ये बॉल्स बना लिए, तो इस तरीके से ये दो मैंने बना लिए, बाकी मैं आपको और दिखाती हूँ। इस तरीके से थोड़ा सा बैटर लें हाथ में, आलू का मसाला लें हाथ में और गोल गोल घुमाएं दो हथेलियों के बीच और इस तरीके से लड्डू बनाते जाएं। आप चाहें तो इसे फ्राई करने के बाद फ्रीज़ भी कर सकते हैं एक दिन के लिए, फिर कल डीप फिर से क्रिस्पी करके खा लें। तो मैंने ये सारे बॉल्स बना लिए हैं कोफ्ते। अब चलते हैं इन्हें फ्राई करने के लिए। मैंने तेल गरम करने के लिए रखा है। इसमें हम बेसन में डालेंगे, एक कप बेसन है, इसमें डाल दें हस्बे ज़ायका नमक और पानी इतना डालें कि मतलब चमचे के पीछे कोटिंग आनी चाहिए बेसन की। तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका सेमी थिक बैटर बना देंगे, हल्का गाढ़ा सा हम इसका बैटर बना देंगे। तो धीरे धीरे पानी ऐड करें, इसमें मिलाते जाएं, एक साथ पहले पानी ना डालें वरना गुठली बन जाएगी, लम्स बन जाएंगे बेसन में। तो धीरे धीरे पानी डालें, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा बैटर बनाएं। मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखें बैटर रेडी है और ये स्पून के पीछे ये देखें मैंने स्पून कोट किया तो एक लेयर बन रही है, देखा। अब इस उंगली लगाएंगे तो ये लेयर हटेगी, वरना नहीं हटेगी वैसे बिना उंगली के। ये देखें लेयर बन गई है ना एक तो ऐसा हमें बैटर चाहिए। अब तेल गरम होना चाहिए, हॉट ऑयल होना चाहिए और इसे डाल, मिक्स बैटर में कोट करें और फ्राई करते जाएँ। आलू के बॉल लेंगे, बेसन में कोट करेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे हम इसको। तो बेसन से इसे अच्छे से कोट करते जाएँ और गोल्डन ब्राउन फ्राई करें मीडियम टू हाई फ्लेम पे। ये देखें, मैंने पांच डाल दिए, बाकी चार हम बाद में डालते हैं। फ्लेम मीडियम टू हाई होनी चाहिए और तेल गरम में आपको डालना है। अगर ठंडे तेल में आप डालेंगे तो ये खुल जाएंगे और फिर सारे बिखर जाएंगे। ये देखिए नीचे से पक गए थे तो मैंने इन्हें पलट दिया और ये पक गए हैं तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। अच्छा कलर आ गया है। हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सुनहरा रंग आना चाहिए। सुर्ख सुनहरा रंग आ गया है तो इसे हम निकाल लेते हैं। ये देखें, वैसे भी हमें इसे चपटा करना है, फ्लैटन करना है, तो बस इतना ही फ्राई करें, बाकी हम बाद में फ्राई करेंगे। तो मैं इसका एक, एक और मैं दिखा देती हूँ। अब दोबारा से बॉल उठाएं, बेसन में कोट करें और हरे तेल में और गरम तेल में डालते जाएं। गोल्डन ब्राउन फ्राई करें मीडियम टू हाई फ्लेम पे। इसी तरीके से हम सारे आलू के बॉल बेसन में डालते जाएंगे, गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। एक वो बॉल लें जो हमने फ्राई किया था और कोई भी जार का ढकना लें ताकि इवन साइज़ के चॉप कटलेट्स बने। तो इसी तरीके से हम कोई ढकना उठाएंगे किसी भी जार का या बोतल का और ये बॉल रखेंगे कोफ्ता फ्राइड और फिर उसे चपटा कर लेंगे इस तरीके से। ये देखें, flatten out fried golden potato balls with any jar lid. ये देखें बराबर बन रही है ना एक साइज़ की, क्योंकि हमने सारे चपटे किए हैं ढक्कन की मदद से। तो ये भी फ्राई हो गया दूसरा बैच, इसे भी निकाल दें। ये देखें ध्यान से निकालें ताकि तेल आपके ऊपर ना गिरे। इसी तरीके से ये भी हम निकाल लेंगे और इन्हें भी चपटा कर लेंगे। गरम गरम कोई चपटा करें ताकि ये आराम से हो जाए। ये देखें ढकने की मदद से कर लें। और अब हम एक पैन लेंगे, तवा लेंगे, तवे पे तेल लगाएंगे ब्रश से, थोड़ा सा तेल डाल दें। नॉन स्टिक पैन है, सजेस्ट करूँगी नॉन स्टिक पैन ही लें ताकि चिपके नहीं और अच्छे से क्रिस्पी बने। तो अब ये हम कटलेट्स उठाएंगे और इस तवे पे डाल देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। ये देखें इस तरीके से हम इसे फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन। तो मैंने ये सारी डाल दिए हैं और इनके ऊपर अच्छा कलर कोटिंग आनी चाहिए, क्रिस्पीनेस आनी चाहिए दोनों साइडों से। तो पलट पलट के दोनों साइडों से अच्छा सुर्ख सुनहरा कर लें।
तो ये देखें कितना अच्छा कलर आ गया है, दोनों साइडों से कलर चेंज हो गया है ना, क्रिस्पी हो गई हैं। अब हम इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व करेंगे या हरी चटनी के साथ सर्व करें और इन्जॉय। आप इसे रोटी पराठे के साथ भी खा सकते हैं, मज़े की बनती है, ज़रूर बनाइएगा और फीडबैक दीजिएगा। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। अपना ख्याल रखें। Thank you.